तो दोस्तों फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ Redmi Note 10 है आपके पास या फिर Pro Max है, तो इसमें आप यहाँ पे always on display की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। always on display यानी कि जो लॉक स्क्रीन है उस पर आपका यहाँ पे हमेशा वो शो करता रहेगा ऑफ होने के बाद भी। जैसे ये ब्लैक है पूरा, तो यहाँ पे हमेशा आपका टाइम शो करेगा और यहाँ पे कुछ पिक्चर अगर आप लगाते हैं तो वो शो करेगा, तो उसे always on display कहते हैं। तो इसको set करने के लिए आपको चले जाना है यहाँ पे सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे always on display lock screen का ऑप्शन आएगा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे always on display का ऑप्शन आएगा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। तो आप चाहें तो यहाँ पे इमेज लगा सकते हैं क्लिक करके अपने हिसाब से, लेकिन अभी मैं इसको छोड़ दूँगी ऐसी, अपने हिसाब से मैं इमेज कोई सी नहीं लगाने वाली। और यहाँ पहले तो इसे इनेबल कर देंगे यहाँ से, और इसके बाद यहाँ पे इनेबल करने के बाद यहाँ पे आप कुछ भी लगा सकते हैं, जैसे कि ये वाला कुछ सिग्नेचर लगा सकते हैं कुछ लिख के। आप चाहें तो यहाँ पे भी लिख के लगा सकते हैं कस्टम पे, ऐसे जाके अपनी गैलरी में से कोई फ़ोटो ले सकते हैं इस टाइप से। ये always on display पे देखने को मिलेगी, लेकिन अभी मैं इसको हटाऊंगी। और बैटरी लगानी है तो बैटरी लगा देंगे, नोटिफिकेशन ऑन रखना है तो नोटिफिकेशन ऑन रखेंगे, ठीक है। अगर ये हटाना है तो इसको हटाने के लिए क्या करेंगे, आप गॉट it पे क्लिक करेंगे और यहाँ से कट कर देंगे, ठीक है। तो अभी मैं उसको छोड़ दूँगी ऐसी, और मैं इनमें से कोई और चीज़ चूज़ कर लूँगी, जैसे ये वॉच हो गई और ये कोई फ्लावर हो गया है इस टाइप से, या फिर इस टाइप से, या फिर इनमें से कोई पिक्चर बैकग्राउंड के लिए, तो मैं ये वाला क्लिक कर लूँगी। तो लगाने के बाद कुछ इस टाइप का दिखेगा। और बैटरी चाहिए तो बैटरी रहने देंगे, और नोटिफिकेशन चाहिए तो नोटिफिकेशन रहने देंगे, और इसके बाद अप्लाई पे क्लिक कर देंगे। इतना करने के बाद यहाँ पे आप बैक कर देंगे, और यहाँ पे जब आपकी स्क्रीन ऐसे ब्लैंक रहेगी तो आप देख सकते हैं कि ब्लैंक स्क्रीन पे आपको इस टाइप का ये देखने को मिलेगा, और ये हमेशा आपकी डिस्प्ले पे जब ब्लैक रहेगा तो ये शो करेगा, ठीक है। तो इसको कहते हैं always on display. तो इस टाइप से आप इसको set कर सकते हैं। तो I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप के और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।